Good evening everyone, good evening सभी को वेलकम है Wifistudy Live IAS PCS channel पे स्वागत है सभी का। और उम्मीद है मेरी आवाज़ जा रही होगी आप तक, उम्मीद है बच्चों मेरी आवाज़ आप तक जा रही होगी। एक बार सेशन को सभी लोग ज्वाइन कर लेना। एक दूसरी क्लास स्टार्ट हो गई थी, इस वजह से लेट हुई। चलिए तो क्लास को स्टार्ट करते हैं और आज आपका नेक्स्ट चैप्टर हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे आपके क्लासेस की खुशहाल गांव और समृद्ध शहरों, दोनों में क्या रिलेशन होता है, दोनों में रिलेशन क्या होता है। यानी आज के चैप्टर में हम ये समझेंगे कि एक गांव में और एक शहर के निर्माण में क्या संबंध होता है, ठीक है। यानी गांव एवं शहर दोनों में क्या रिलेशन होते हैं, इस चीज को समझेंगे। गांव एवं शहर में संबंध, गांव एवं शहर में संबंध, ठीक है। तो आज हम लोग इन चीजों को डिस्कस करेंगे, ठीक है। यानी शहरों के विकास में गांव का कितना योगदान होता है या शहर का निर्माण जो है वो कैसे डिपेंड करता है गांव की समृद्धि पर, आज इस चैप्टर में आप ये चीजें समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो चलिए एक बार सभी लोग सेशन को शेयर कर दीजिए। मेरी आवाज जा रही है आप तक? सरोज जी वेलकम है, हिंदी सरोज, रजनीश, गौतम, सभी लोग सेशन को शेयर कर दो फटाफट जल्दी से, ठीक है। जल्दी से सभी लोग सेशन को शेयर कर दो। और आज ये समझेंगे कि देखिए भारत में कहते हैं ना कि दो सभ्यताएं हुई। भारत में जब आप नगरीकरण पढ़ते हैं, ठीक है, तो नगरीकरण भारत में कितनी बार हुआ है? तीन बार। नगरीकरण भारत में कितनी बार होता है? थ्री टाइम, ठीक है। तीन बार भारत में नगरी क्रांति हुई बच्चों, तीन टाइम। पहला जो है, पहली जो नगरी क्रांति है वो आपकी कौन सी क्रांति है? सिंधु सभ्यता। पहली नगरी सभ्यता भारत में क्या है? सिंधु सभ्यता है, ठीक है। दूसरी जो नगरी क्रांति है ये सिक्स हंड्रेड बीसी में आती है, इसे आप प्रथम नगरी क्रांति कहते हैं। ये आपकी फर्स्ट अर्बन रेवोल्यूशन है, यानी पहली नगरी क्रांति।
इसे आप क्या कहते हैं? पहली नगरीय क्रांति कहते हैं। और इसे आप क्या कहते हैं? यानी 600 बीसी में भारत में द्वितीय नगरीय क्रांति होती है, द्वितीय नगरीय क्रांति हुई, ठीक है। और तीसरी जो नगरीय क्रांति होती है यानी तृतीय नगरीय क्रांति जो है वो तुर्कों के आगमन पर होती है। तृतीय नगरीय क्रांति जो है वो कब होती है भारत में? तो वो होती है तुर्कों <coughs> वो होती है तुर्कों के आगमन पर। तुर्कों के आगमन पर जब भारत में तुर्कों का तुर्कों का आगमन होता है, जब भारत में तुर्क सत्ता स्थापित होती है, तब भारत में तृतीय नगरीय क्रांति स्थापित होती है। तो ये भारत में कितनी नगरीय क्रांतियां हुई? तीन। पहली नगरीय क्रांति, द्वितीय नगरीय क्रांति और तृतीय। लेकिन जो ये नगरीय क्रांतियां होती हैं ये बेसिकली हैं क्या? यानी इनकी अर्थव्यवस्था जो है मूलतः व्यापार वाणिज्य पर निर्भर होती है, ठीक है। जब व्यापार वाणिज्य पर अर्थव्यवस्था निर्भर हो जाए तो उसे आप क्या कहते हो? नगरीय क्रांति कहते हो। आधारभूत संरचनाओं में भी क्या हो जाए? बदलाव हो जाए। आधारभूत संरचना में क्या हो जाए? बदलाव। आधारभूत संरचना में परिवर्तन हो जाए, ठीक है। आपके धर्म में भी, मैं धर्म का विकास, ठीक है, धर्म का विकास होना चाहिए। और साथ साथ जो है एक राजनैतिक सत्ता का होना जरूरी है, एक राजनैतिक स्थायित्व का होना जरूरी है। ये परिभाषा किसने दिया है? गार्डन चाइल्ड ने। गार्डन चाइल्ड ने नगरीय क्रांति की परिभाषा दिया है बच्चों। इन्होंने ही समझाया है कि वास्तव में नगरीय क्रांति किसे कहते हैं, ठीक है। तो इन्होंने पूरे टोटल 10 पैरामीटर बताए हैं और उन 10 पैरामीटर को जो फॉलो करता है या वो 10 पैरामीटर जहां हमें दिखाई देते हैं उसी को हम नगरीय सभ्यता मान लेते हैं। लेकिन हम यहां पे आपको बताना चाह रहे हैं कि नगरीकरण में और गांव के विकास में क्या संबंध है, ठीक है। यानी नगरीकरण में और गांव के विकास में क्या रिलेशन है, ठीक है, दोनों में क्या संबंध है, ठीक है। गांव के विकास में और नगर के विकास में दोनों में क्या रिलेशन हमें देखने को मिलता है, ठीक है। जैसे अगर आप गौर करें तो इंडस वैली का जब डेवलपमेंट हुआ तो इससे पहले आपको नियोलिथिक कल्चर यानी नवपाषाणिक संस्कृति आपको दिखाई देगी, नवपाषाणिक संस्कृति आपको दिखती है। और इस नवपाषाणिक संस्कृति में पूरी तरह से एग्रीकल्चर सिस्टम आपको विकसित दिखाई देगा। साथ साथ इंडस वैली की पैरेलल में इसके समानांतर आपको ताम्रपाषाण काल दिखाई देगा, जो बेसिकली बच्चों क्या थी, जो एक ग्रामीण संस्कृति थी, ताम्रपाषाण काल। यानी जिस ग्रामीण सभ्यता के विकास के धरातल पर यह नगरीय सभ्यता पैदा हुई, उस नगरीय सभ्यता को भी हमेशा सिंचित सिंचित करने का काम ताम्रपाषाण काल की ग्रामीण संस्कृतियां करती रही। दोनों में एक रिलेशन भी आपको दिखाई देगा। नंबर एक, यहां पे आप देखिए द्वितीय नगरीय क्रांति जब होगी तो द्वितीय नगरीय क्रांति यह क्यों हुई? क्योंकि मध्य गंगा घाटी में जो आर्थिक बदलाव हुआ, मध्य गंगा घाटी में जो आर्थिक परिवर्तन हुआ, यानी एग्रीकल्चर सेक्टर में जो बड़े स्तर पर उत्पादन वृद्धि हुई, ठीक है, उस उत्पादन वृद्धि या उस आर्थिक बदलाव के कारण ही आपको द्वितीय नगरीय क्रांति क्या होती है, दिखाई देती है, ठीक है। उस आर्थिक बदलाव और परिवर्तन के कारण ही द्वितीय नगरीय क्रांति क्या होती है, दिखाई देती है, ठीक। तीसरा जो स्तर है <clears throat> तीसरा जो स्तर है वो तृतीय नगरीय क्रांति जो है, ये आर्थिक परिवर्तन का परिणाम नहीं था, ये बल्कि राजनैतिक अस्थायित्व का परिणाम है। ये राजनैतिक अस्थायित्व का परिणाम था। दो, दो क्रांतियां जो भारत में हुई, दो अर्बन सिविलाइजेशन जो भारत में आई, दो नगरीय क्रांतियां जो भारत में हुई, इन दोनों नगरीय क्रांतियों के होने में ग्रामीण अर्थव्यवस्था में जो बड़ा परिवर्तन आया या उनके उत्पादन में जो बड़ा बदलाव आया, ये उसका परिणाम थी। लेकिन तृतीय नगरीय क्रांति जो तुर्कों के आगमन पर होती है, वह राजनैतिक सत्ता में होने वाले बदलाव का क्या था, परिणाम था, ठीक है। तो हम इसी चीज को, इसी बेसिक चीजों को हम आज क्लास में समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। हिंदी महासागर कह रहे हैं कि रेगुलर क्यों नहीं पढ़ाते, बेटा मैं क्या करूं, ठीक है, एक जान और झमेले बहुत ज्यादा हैं, ठीक है, तो इसलिए मैं रेगुलर नहीं ले पाता हूं, लेकिन हाँ हफ्ते में कितने दिन लूंगा वो मैं आपको जरूर बता दूंगा एक दो दिन में, ठीक है। मान के चलिए मैं रेगुलर तो नहीं ले पाऊंगा, लेकिन हाँ आपको ये फिक्स रहेगा कि हफ्ते में ये फोर डेज या फाइव डेज आपकी क्लास रहेगी, तो वो रहेगी, रेगुलर रहेगी, ठीक है। हाँ एनसीईआरटी कंप्लीट कर दूंगा, ठीक है, डोंट वरी, लेकिन थोड़ा सा आपका सहयोग और समर्थन भी तो मिलना चाहिए भाई। क्या फर्क पड़ता है कि किसकी तबीयत खराब है किसकी नहीं खराब है, है कि नहीं। एक घंटा ऑनलाइन पढ़ाने में और तीन घंटा ऑफलाइन पढ़ाने में दोनों में इक्वल एनर्जी खर्च होती है। तीन घंटे मैं ऑफलाइन पढ़ा के आता हूँ, मुझे जरा सा भी एनर्जी लॉस नहीं लगता, लेकिन एक घंटे डेढ़ घंटे आपको यूट्यूब पर पढ़ाने में उससे ज़्यादा एनर्जी खर्च हो जाती है, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं, आइए देखते हैं। अब यहाँ पे पहली नगरी क्रांति जो आपकी सिंधु सभ्यता वाली नगरी क्रांति थी, उसकी भूमिका यहाँ पे बता रहा है, ठीक है। कह रहा है यहाँ पर शुरुआत में देखिए, कह रहा है लोहे का औजार और खेती। लोहे का प्रयोग आज एक आम बात है, लोहे की चीजें हमारी रोजमर्रा की जिंदगी बन गई हैं। इस उपमहाद्वीप में लोहे का प्रयोग लगभग तीन सौ साल, तीन हजार साल पहले शुरू हुआ, तो दैट मीन्स कि लगभग एक हजार बीसी, ठीक है, शुरू होता है। महापाषाणिक कब्रों, अब देखिए महापाषाणिक कब्र को हम मेगालिथिक कब्र कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? मेगालिथिक संस्कृति कहते हैं।
ये महापाषाणिक कब्रें जो है इनको मेगालिथिक संस्कृति कहा जाता है। ये दक्षिण भारत में पाई जाती थी। ये कहाँ पाई जाती हैं? दक्षिण भारत में। इनकी पहचान क्या है? ठीक है, इनकी पहचान ये होती थी कि जब किसी मनुष्य को दफनाया जाता था, जैसे मान लीजिए ये कब्र बनी है, तो इस कब्र के चारों तरफ पत्थर लगा दिए जाते थे, बड़े-बड़े पत्थर लगा दिए जाते थे। इसी को महापाषाणिक संस्कृति भी कहते हैं। इसी को हम महापाषाणिक, देखिए महापाषाण ही कहा गया है, ठीक है, इसी को महापाषाणिक, पत्थरों से इसको घेर दिया जाता था, ठीक है। तो जिस समय दक्षिण भारत में महापाषाणिक संस्कृति का उद्भव होता है, उसी समय दक्षिण भारत में लोहे का उपयोग भी दिखाई देता है। यानी आप अगर गौर करिए तो ये सभ्यता आपको लगभग 1000 बीसी प्राचीन दिखाई देगी। और इसी समय उत्तर भारत में अगर आप देखें, उत्तर भारत में आपको वैदिक सभ्यता दिखेगी, ठीक है, इंडस का पतन हो चुका होगा, जबकि दक्षिण भारत में आपको महापाषाण और लौह सभ्यता आपको दिखाई देगी। कह रहा यहां देखिए, कह रहा औजारों की सूची में इन चित्रों का नाम चुनो। हंसिया, हंसिया कौन सा है? ठीक है, हंसिया ये होगा, ये हंसिया होगा, ठीक है, ये देखो ये घूमा हुआ है ना हंसिये से, भाई इसमें से कह रहा है कि औजारों को चुनो, तो ये सणसी है, ये हंसिया है, ठीक है भाई, इसको आप कुल्हाड़ी मान सकते हो, ये कुल्हाड़ी हो सकती है, ठीक है, देखो इसमें होल बना हुआ है, ठीक। तो कह रहा है कि लोहे का उपयोग दक्षिण में हो रहा था, ठीक है। कह रहा लगभग 2500 वर्ष पहले लोहे के औजारों के बढ़ते उपयोग के प्रमाण मिलते हैं। इन जंगलों को इससे साफ किया गया होगा और जुताई के लिए हल फाल का निर्माण किया गया होगा। लोहे के फाल के इस्तेमाल से आपका एग्रीकल्चर सेक्टर बड़ा होगा। सीधी सी बात, उत्तर भारत में भी ये तो बेसिक कॉन्सेप्ट है, है कि नहीं? ये बेसिक कॉन्सेप्ट है कि भाई लोहे का उपयोग जो है कुल्हाड़ी फावड़े के निर्माण में किया गया होगा, जिससे जंगलों का विस्तार हुआ होगा। और दूसरा जो है लोहे का उपयोग जो है कहीं ना कहीं बच्चों आपके उन चीजों के लिए भी किया गया होगा। लोहे का उपयोग जो है आपके कह रहा कि करीब 2500 वर्ष पहले लोहे के औजार के औजारों के बढ़ते उपयोग का प्रमाण मिलता है। इनमें जंगलों को साफ करने, कुल्हाड़ियां और जुताई के लिए हलों के फाल बनाने, और इससे क्या होगा, उत्पादन बढ़ेगा। भाई जब आप जंगल काटोगे तो उत्पादन क्षेत्र का क्या होगा, विस्तार होगा। आप जंगल काटेंगे तो उत्पादन क्षेत्र का विस्तार होगा, जंगल काटेंगे तो उत्पादन क्षेत्र का विस्तार होगा, ठीक है। और जब आप लोहे के फाल बनाएंगे तो लोहे के फाल से क्या होगा, जुताई आपकी गहरी होगी। जब जुताई गहरी होगी तो नमी का क्या होगा, संरक्षण होगा। तो नमी का जब संरक्षण होगा तो इससे आपके उत्पादन में क्या होगी, वृद्धि होगी। उत्पादन आपका क्या होगा, बढ़ेगा। उत्पादन में क्या होगी, वृद्धि, उत्पादन में वृद्धि होगी, ठीक है। इससे आपके उत्पादन में क्या होगी, वृद्धि होगी।
इसके आपके उत्पादन में वृद्धि होगी। अगला कह रहा है कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए अन्य कदम सिंचाई। देखिए कह रहा समृद्ध गांवों के बिना राजाओं और उनके राज्यों का बने रहना मुश्किल था। ठीक है, देखिए कैसे जोड़ रहा है भाई, राजा तो शहर में होगा ना भाई, राजा कहाँ होगा, शहर में। कह रहा कि समृद्ध गांव के बिना राजा या राज्य का होना मुश्किल था। ठीक है, तो यहां पे क्या बताना चाह रहा है, यहां पे ये बताना चाह रहा है कि एक राज्य जो है, ठीक है, वो कहीं न कहीं आपके समृद्ध गांवों पे निर्भर होता था, क्योंकि इन्हीं गांवों से ही तो रेवेन्यू आएगा। जो गांव से राजस्व आएगा उसी राजस्व से ये राज्य का क्या होगा, संचालन होगा। तो गांव की समृद्धि वो शहर की समृद्धि से या राज्य या राज्य की मजबूती से क्या था, जुड़ा हुआ है। करा राजाओं और उनके राज्यों के बने रहना मुश्किल था। जिस तरह कृषि के विकास में नए औजार और रोपाई के महत्वपूर्ण कदम उठाए गए, उसी तरह सिंचाई में भी काफी उपयोग उपयोगी साबित हुई। और इस समय सिंचाई के लिए नहरें, अब देखिए सिंचाई के लिए नहरें, कुएं, तालाब और कृत्रिम जलाशय बनाए जाने लगे। और इस चार्ट में तुम्हें सिंचाई इसमें आए परिवर्तन दिखाए गए हैं। खाली स्थानों पर आप वाक्य को क्या करना है, भरना है। तो कह रहा है कि इस समय यानी एक हजार ईस्वी के आसपास बच्चों आपको सिंचाई के कई तरह के संसाधन डेवलप कर लिए गए। ठीक है, तो एक तरफ लोहे का उपयोग शुरू हो गया और दूसरी तरफ सिंचाई के संसाधन आ गए। तो इन दोनों से क्या होगा, एग्रीकल्चर सेक्टर में उत्पादन क्या होगा, बढ़ेगा। आपके उत्पादन में क्या होगी, वृद्धि होगी। आपके उत्पादन में क्या होगी, वृद्धि। ठीक है, आपका उत्पादन ग्रोथ करेगा। तो इस चार्ट में तुम्हें सिंचाई में आए परिवर्तन देखने को मिलेंगे। खाली स्थानों पर इन वाक्यों को क्या करना है, भरना है। देखिए भरिए। राजा को सेना, महल और किले बनवाने के लिए धन चाहिए, वे किसानों से कर लेते हैं। ठीक है, वे किसानों से कर लेते हैं, यह सिंचाई से ही संभव था। ठीक है, राजस्व भी बढ़ा। ठीक है, तो राजा को सेना, महल और किले बनवाने के लिए क्या चाहिए था, धन चाहिए था। तो धन उसे कहां से मिलेगा, धन उसे कहां से मिलेगा, कृषि उत्पादन बढ़ा। तो आप यहां क्या भरोगे, ठीक है, लोहे का उपयोग, लोहे का उपयोग कृषि क्षेत्र में, कृषि में बढ़ा। ठीक है, नंबर दो, फिर आप यहां लिखोगे सिंचाई संसाधन, सिंचाई संसाधन का विस्तार।
ठीक है, सिंचाई संसाधन का विस्तार। तो भाई राजा को सेना रखनी है, महल और किले बनवाने के लिए धन चाहिए, तो धन कैसे मिलेगा? एग्रीकल्चर सेक्टर में आप क्या करो, विस्तार करो। सिंचाई और एग्रीकल्चर सेक्टर में विस्तार तब होगा जब लोहे का उपयोग करोगे कृषि क्षेत्र में, सिंचाई संसाधन का विस्तार करोगे तो इससे कृषि उत्पादन क्या होगा, बढ़ेगा। कृषि उत्पादन जब बढ़ेगा तो किसानों से आपको कर मिलेगा, ठीक है, और कर ये तभी ज्यादा हो सकता है जब सिंचाई से सिंचाई से ही संभव था। भाई एग्रीकल्चर सेक्टर का प्रोडक्शन ग्रोथ जो है वो बेहतर तभी हो सकता था जब आपके एग्रीकल्चर सेक्टर में क्या होगा, विस्तार होगा। तो जब सिंचाई संसाधन से ही संभव था, सिंचाई संसाधनों में आप तालाब, आप तालाब बना, तालाब बनने लगे, नहर बनने लगे, ठीक है, और कुएं बनने लगे, तो इन सबसे आपकी सिंचाई अभी आप फिल कर सकते हैं। इन सब करने से क्या होगा, राजस्व आपका बढ़ेगा, ठीक है। तो ये अभी जो आपने पीछे पढ़ा उसी को यहां पे क्या करना था, फिल करना था, उसी को यहां पे भरना था, उसी को यहां पे क्या करना था, फिल करना था। <clears throat> सेशन को शेयर कर दीजिए। लोगों द्वारा परिश्रम किया गया, किसानों को लाभ मिला क्योंकि अब उत्पादन अनिश्चितता घट गई। कर अदा करने के लिए किसानों का उत्पादन बढ़ना था। राजाओं ने सिंचाई की योजना बनाई और धन खर्च किए। कह रहा राजाओं ने सिंचाई की योजना बनाई और धन खर्च किए। तो इन सब चीजों से आपके उत्पादन में क्या हुई, वृद्धि। तो गांव में कौन रहते थे, जरा देखिए गांव में कौन लोग रहते थे। कह रहा इस उपमहाद्वीप के दक्षिण में, इस उपमहाद्वीप के दक्षिण में, जब उपमहाद्वीप की बात आती है तो उपमहाद्वीप में आपका बांग्लादेश भी शामिल है, उपमहाद्वीप में आपका पाकिस्तान भी शामिल है। जब भारतीय उपमहाद्वीप की बात आती है तो उसमें अफगानिस्तान भी शामिल है, अफगानिस्तान भी शामिल है और इसमें श्रीलंका भी शामिल है, ठीक है, और आपका नेपाल भी शामिल है। ध्यान रखिएगा, जब उपमहाद्वीप के दक्षिणी तथा उत्तरी हिस्सों के अधिकांश गांवों में कम से कम तीन तरह के लोग रहते थे, ठीक है। देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है तमिल क्षेत्र में बड़े भूस्वामियों को बेल्लाल कहते थे। बेल्लाल ये बेसिकली होते थे किसान, ठीक है, ये किसान ही थे, आप इनको बड़ा किसान कह सकते हैं, आप इनको बड़ा किसान कह सकते हैं, लेकिन यहां पर इसने भूस्वामी शब्द यूज किया है, तो भूस्वामी किसान ही तो होता था, यानी ये भूस्वामी का मतलब जो बड़े किसान होते थे उनको भूस्वामी कहा जाता था, जो आपके बड़े किसान थे, ठीक है। कह रहा बिलाल साधारण हलवाहों को उड़वार, जो साधारण हलवाहे थे उनको उड़वार, साधारण हलवाहे जो थे उनको क्या कहते हैं? उड़वार, ठीक है। भूमिहीन मजदूर, दास, कडाइशियर और अदिमई कहलाते थे। कडाइशियर कौन होता था? ये संगमकालीन वर्ड हैं, ये संगम काल के शब्द हैं। कडाइशियर मतलब होता है भूमिहीन मजदूर। दास को क्या कहा गया है? अदिमई। अदिमई मतलब होता है दास, ठीक है, नोट कर लेना इसको। देश के उत्तरी हिस्से में गांव का प्रधान व्यक्ति ग्राम भोजक कहलाता था। यानी दक्षिण भारत में ये शब्दावलियां थी, ये दक्षिण भारत की शब्दावलियां थी, उड़वार और कड़ैशियर और कड़मई संगम काल में। और इसी समय उत्तर भारत में जो गांव का मुखिया होता था उसे ग्राम भोजक कहते थे, ठीक है। अक्सर एक ही परिवार के लोग इस पद पर कई पीढ़ियों तक रहते थे। That means कि ये ग्राम भोजक का पद क्या था? वंशानुगत था। ये ग्राम भोजक का पद कैसा था? वंशानुगत। ये ग्राम भोजक का पद कैसा है? वंशानुगत है, ठीक है। इसका मतलब उत्तर भारत में जो परंपरा है गांव की, ठीक है, उसमें जो है ग्राम, उसमें जो गांव के मुखिया होते हैं, उन गांव के मुखियाओं का जो पद है वो क्या है? वो वंशानुगत है, ठीक है, वो वंशानुगत है। करा ग्राम भोजक के पद पर आमतौर पर गांव का सबसे बड़ा भूस्वामी नियुक्त होता था। साधारणतः इनकी जमीन पर इनके दास और मजदूर काम करते थे, ठीक है, और इनसे अतिरिक्त प्रभावशाली होने के कारण प्रायः राजा भी कर वसूलने का काम इन्हें ही सौंप देता था। यही आगे चलकर क्या बन जाएंगे? जमींदार बन जाएंगे, ठीक है, और यही क्या करेंगे? टैक्स कलेक्शन का अधिकार भी ले लेंगे। तो जो गांव का सबसे मजबूत व्यक्ति होता है उसी से तो उसी को कोई जिम्मेदारी दी जाती है, क्योंकि सरकार को लगता है कि भाई, सरकार को लगता है, ठीक है, सरकार को लगता है कि जो गांव का सबसे पावरफुल पर्सन होगा वही गांव की रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभा सकता है। तो सरकार अक्सर क्या करती है, ऐसे पर्सन को ही जिम्मेदारी सौंपती थी, ठीक है, जो गांव का सबसे क्या होता था, मजबूत व्यक्ति होता था, ठीक है। तो इनके अतिरिक्त प्रभावशाली होने के कारण राजा भी टैक्स कलेक्शन का दायित्व तो इन्हीं को दे देता था। यानी यहां पर राज्य का कोई कर्मचारी जो है टैक्स वसूलने नहीं आता था, गांव का जो समृद्ध व्यक्ति होता था वही टैक्स कलेक्शन करता था। ये न्यायाधीश का और कभी-कभी पुलिस का काम भी करते थे। ग्राम भोजकों के अलावा अन्य स्वतंत्र कृषक भी होते थे जिन्हें गृहपति कहते थे। That means कि इसको आप इस तरह से कह सकते हैं, इसको आप इस तरह से कह सकते हैं कि गांव जो है वो स्वायत्त थे। इसका मतलब हुआ कि गांव क्या थे? स्वायत्त थे। स्वायत्त का मतलब हुआ कि गांव का जो सबसे समृद्ध व्यक्ति था, गांव के मामले में सारे निर्णय लगभग वही ले लेता था, बस केवल उसे टैक्स कलेक्शन करके राजा को देना होता था। राजा कोई भी राजा किसी मामले में हस्तक्षेप ज्यादातर नहीं करता था, चाहे वो न्यायिक हो दांडिक हो। लोअर लेवल पर जो गांव का ग्राम भोजक मुखिया था वही उस मामले का निपटारा कर लेता था, ठीक है।
बात समझ में आई? तो आप कह सकते हैं कि उत्तर भारत में जो गांव थे वो सामान्यतः क्या थे? वो सामान्यतः बच्चों स्वतंत्र थे, ठीक है, या कह सकते हो आप स्वायत्त थे, ठीक है। सेशन को शेयर कर दीजिए थोड़ा सा, सेशन को थोड़ा सा शेयर कर दो आप लोग, कम से कम यार 20 लोग तो होने चाहिए, ठीक है, <clears throat> 20 लोगों का तो होना चाहिए। इससे ज्यादातर छोटे किसान ही होते थे, कह रहे हैं इनमें ज्यादातर छोटे किसान ही होते थे। इसके अतिरिक्त कुछ ऐसे स्त्री पुरुष थे जिनके पास अपनी जमीन नहीं होती थी। इनमें दास कर्मकार आते हैं, यानी आप उनको दास कह सकते हैं, जो दूसरों की जमीनों पर काम करते थे, ठीक है, जिन्हें दूसरों की जमीन पर काम करने करके अपनी जीविका चलानी पड़ती थी। अधिकांश गांवों में लोहार, कुम्हार, बढ़ई, बुनकर जैसे कुछ शिल्पकार भी होते थे। अब आपको पता है कि ये कहीं ना कहीं स्पेशलाइजेशन है। लोहार लोहे का काम करता है, कुम्हार मिट्टी का, बढ़ई लकड़ी का, बुनकर कपड़ा बुनने का काम या कुछ दूसरा करने का काम। तो ये शिल्पकार थे। अब ये आप इनको क्षेत्रीय उद्योग भी कह सकते हैं, ठीक है, लेकिन आप इनको उद्योग इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि इनका प्रोडक्शन जो है बहुत ज्यादा नहीं है, ठीक है, यानी इनका जो प्रोडक्शन है वो कमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है। जब इनका production commercial point of view से होने लगेगा तो हम इन्हें सूक्ष्म और लघु उद्योग की संज्ञा दे सकते हैं या शिल्प उद्योग की संज्ञा दे सकते हैं। अभी आप इसे शिल्प उद्योग नहीं कर सकते, ठीक। अब यहां पे देखिए, करा प्राचीनतम तमिल रचनाएं। आइए जरा संगम साहित्य में चलते हैं, ठीक है। करा की तमिल की प्राचीनतम रचनाएं जिनको आप संगम साहित्य कहते हैं, ये पांड्य राजवंश के अधीन निर्मित हुई। कहते हैं पांड्य वंश के अधीन आपकी कुल कितनी परिषद हुई? तीन परिषद। पांड्य राजवंश के अधीन आपकी टोटल परिषदें कितनी हुई? तीन परिषदें हुई, ठीक है। कितनी परिषदें हुई बच्चों? तीन परिषदें आपकी होती हैं पांड्य राजवंश के अधीन। इनकी रचना करीब 2300 साल पहले की गई। इन्हें संगम इसलिए कहा जाता है क्योंकि मदुरै के कवियों के सम्मेलनों में इनका संकलन किया जाता। ये जो ये जो आपका, जो आपके बच्चों ये सम्मेलन जो हुए, वो सम्मेलन बेसिकली कहाँ हुए? तो वो सम्मेलन होते हैं आपके जो है मदुरै में, ठीक है। मदुरै में ये सम्मेलन हुए और इन सम्मेलनों का संकलन किया जाता था। गांव में रहने वाले लोगों ने जिन तमिल नामों का उल्लेख किया है यहाँ पर, वे संगम साहित्य में पाए जाते हैं, ठीक है, वे आपके संगम साहित्य में पाए जाते हैं, ठीक है। कह रहा गांव में रहने वाले, रहने वालों ने जिन तमिल नामों का उल्लेख यहाँ पे किया है वो कहाँ पे पाए जाते हैं? संगम साहित्य में पाए जाते हैं। अब देखो क्या कह रहा है, कह रहा संगम इसलिए कहा जाता है क्योंकि मदुरै के कवियों के सम्मेलनों में इनका संकलन किया गया और गांव में रहने वालों के जिन नाम, जिन तमिल नामों के उल्लेख, इसका मतलब है कि उस समय गांव में भी बच्चों पढ़े लिखे व्यक्ति थे, यानी गांव में भी विद्वान रहते थे। ऐसा नहीं था कि ज्ञान जो है शहरों में सेंट्रलाइज था, ठीक है भाई। इस तमिल परिषद में लोगों ने क्या किया, गांव से भी पार्टिसिपेट किया। तो संगम परिषद में भाग लेने वाले जो थे बच्चों, ये नौवां चैप्टर चल रहा है, ठीक है। तो संगम परिषद में क्लास सिक्स का नौवां चैप्टर चल रहा है, <clears throat> क्लास सिक्स का नौवां चैप्टर चल रहा है। करा एक निर्धन चतुराई, एक शहर में करीब, एक शहर में एक गरीब युवक रहता था, एक शहर में एक गरीब युवक रहता था, उसके पास एक मरे चूहे के अलावा, अब देखिए एक, अब ये ये दर्शा रहा है कि गांव के लोग भी बौद्धिक और चालाक होते थे। ये कहानी से ये साबित करना चाह रहा है कि गांव के लोगों में भी बुद्धि थी, दिमाग था, वो भी चालाक थे। कह रहा है एक शहर में एक गरीब युवक रहता था, उसके पास एक मरे चूहे के अलावा कुछ नहीं था। उसने उस चूहे को एक सिक्के में एक भोजनालय वाले की बिल्ली के लिए बेच दिया, ठीक है। फिर एक दिन बड़ी जोर की आंधी आई और राजा का बगीचा टूटी टहनियों और पत्तों से भर गया। राजा का बगीचा जो था वो टूटी टहनियों, और सामान्यतः होता भी है कि आंधी तूफान बारिश आती है तो पत्ते गिरते नीचे, उससे भर गया। उनका माली इसे साफ करने की बात से परेशान हो उठा। युवक ने माली से कहा कि अगर लकड़ियां और पत्ते उसे मिल जाएं तो वह बगीचे की सफाई कर सकता है। माली तुरंत तैयार हो गया, भाई उसको तो आसान हो गया ना कि चलो यार सफाई में कोई ना कोई क्या करेगा, पार्टिसिपेट कर देगा। तो युवक के पास खेल रहे बच्चों को यह कहकर इकट्ठा कर लिया, जो युवक जिस माली से जो सौदा युवक ने तय किया कि भाई साफ, अगर मैं साफ करा दूं तो मुझे भी लकड़ी और पत्ते मिल जाएंगे, तो उसने कहा हाँ। तो युवक ने क्या किया, बगल में खेल रहे बच्चों को लिए यह कहकर उन बच्चों को इकट्ठा कर लिया कि प्रत्येक टहनी और पत्ते के बदले उन्हें एक एक मिठाई मिलेगी। देखते ही देखते उन्होंने बगीचे के एक एक तिनका चुनकर गेट के पास इकट्ठा कर दिया बच्चों ने। तभी उधर से राजा का कुम्हार बर्तनों को पकाने के लिए ईंधन की तलाश में गुजरा। ठीक है, उसने पूरे ढेर को खरीद लिया। किसने खरीद लिया? किसने खरीद लिया? उस कुम्हार ने खरीद लिया। ठीक है, इस तरह युवक के पास कुछ और पैसे हो गए, क्योंकि उन लकड़ियों और पत्तों का कुम्हार ने क्या किया, युवक को पैसा दिया। ठीक है, अब उस युवक ने एक और योजना बनाई। एक बड़े बर्तन में पानी भरकर वह नगर के द्वार पर गया और वहां उसने घास काटने वाले 500 लोगों को पानी पिलाया। ठीक है, खुश होकर उन लोगों ने कहा, तुमने हमारे लिए इतना अच्छा काम किया, बताओ अब हम तुम्हारे लिए क्या कर सकते हैं। उसने कहा, मैं आपको यह तब बताऊंगा जब मुझे आपकी सहायता की जरूरत होगी। किसने कहा? उस युवक ने कहा। इसके बाद उसने एक व्यापारी से दोस्ती की। किसने? उस युवक ने। एक दिन उस व्यापारी ने बताया, एक दिन उस व्यापारी ने बताया, युवक ने जिस व्यापारी से मित्रता थी, मित्रता की, कि कल एक घोड़े का व्यापारी 500 घोड़ों के साथ शहर में आ रहा है। यह सुनकर उस युवक ने उस घास काटने वालों के पास जाकर कहा, जिनसे कहा था कि मौका पड़ेगा तो मदद मांगूंगा, कृपया तुम सब एक एक घास का गट्ठर मुझे दो और अपनी घास तब तक मत बेचो जब तक मेरी न बिक जाए। ठीक है, उन्होंने उसे घासों के 500 गट्ठर दे दिए। जब घोड़े के व्यापारी को कहीं भी घास न मिली तो उसने इस युवक की घास 1000 सिक्के में खरीद ली। ठीक है भाई, इसने डिमांड और वैल्यू वाला काम कर दिया ना, बाकी घास के घास बेचने वालों को क्या कर दिया, रोक दिया। कहा भाई तुम रुक जा। इससे क्या हुई भाई, अकेला विक्रेता, डिमांड बराबर बनी है, सप्लाई क्या हो गई, कम हो गई, तो इसके वस्तु का मूल्य क्या हो गया, बढ़ गया। नगर क्या कहती है कहानियां, यात्रा विवरण, मूर्तिकाएं और पुरातत्व। तुमने जातकों के बारे में सुना होगा, ये वो कहानियां हैं जो आम लोगों में प्रचलित थी। बौद्ध भिक्षुओं ने इनका संकलन किया। यहाँ एक जातक कथा दी गई है, इसमें बताया गया है कि एक निर्धन किस तरह धीरे धीरे धनी बन गया। ठीक है, तो अभी जो कहानी आपने सुना, ठीक है, उस कहानी से आप लोगों ने क्या सीखा बताइएगा जरा। उस कहानी से आप लोगों ने, भाई थोड़ा कमेंट वगैरह करते रहो आप लोग थोड़ा सा, ठीक है, उस कहानी से आप लोगों ने क्या सीखा बताइए।
भाई जब आप आईएएस बनोगे, किसी जिले की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको दी जाएगी, ठीक है, तो क्या आप उस जिले की इनकम को बढ़ाने के लिए कुछ इस तरह के प्रपोजल्स आपके दिमाग में आएंगे? ठीक है, बताइए। चलो आप लोग शांति से देखिए। अब यहां क्या कह रहा है, कह रहा है कि दिल्ली में मिला एक वलयकूप है। वलयकूप का मतलब होता है जिसमें राउंड राउंड क्या बनी हो, सीढ़ियां, उसको वलयकूप कहते हैं। बेसिकली ये मौर्य काल में और मौर्योत्तर काल में बच्चों ये आपको दिखाई देगी। मौर्य काल और मौर्योत्तर काल में इस तरह के कुएं का निर्माण आपको मौर्य और मौर्योत्तर काल में दिखाई देगा। ठीक है, मौर्य और मौर्योत्तर काल में इस तरह के कुएं आपको दिखते हैं। प्राचीन नगरों के जीवन के बारे में हमें कुछ अन्य स्रोतों से भी पता चल सकता है। शहरों, देखिए कह रहा है कि शहरों, गांवों या फिर जंगलों के जीवन से जुड़ी घटनाओं को मूर्तिकार कलात्मक ढंग से उकेरते हैं। ठीक है, आपको पता है कि भाई जो मूर्तिकार होता है वो कहीं न कहीं जो है बच्चों वो क्या करेगा, वो सब्जेक्ट का जो चुनाव करता है, जो विषय का चुनाव करता है, वो गांव और शहर के विषय ही तो चुनेगा। गांव और शहर के विषय का सब्जेक्ट का ही तो चुनाव करता है वो। कह रहा है कि प्राचीन नगरों के जीवन के बारे में जैसे शहर, गांव और फिर जंगलों के जीवन से जुड़ी घटनाओं को मूर्तिकार यानी जो कलाकार होता है वह कलात्मक ढंग से उकेरता है। इन मूर्तियों को ऐसी इमारतों की रेलिंग, इन मूर्तियों की ऐसी इमारतों की रेलिंग, खंभों या प्रवेश द्वारों पर सजाया जाता है। ठीक है, जो मूर्तियां वो बनाता है मूर्तिकार जो है उसे कहां लगाएगा, या तो मकानों पे, मकानों की रेलिंग पे, खंभों पे, प्रवेश द्वारों पे लगाएगा जहां लोग आते जाते हैं। अध्याय सिक्स में वर्णित अनेक शहर जैसे महाजनपदों की राजधानियां जो होती थी, जैसा कि तुमने पढ़ा, इनमें से कुछ शहर परकोटे, परकोटे मतलब होता है उनको चारों तरफ से घेरना, परकोटा मतलब बाउंड्री वाल से घिरे होते थे। ठीक है, जैसा कि तुम ऊपर के चित्र में देख रहे हो कि अनेक शहरों में वलयकूप मिले हैं। वलयकूप मतलब छल्लेदार कुएं। ठीक है, वलयकूप गुसल खाने, नाली, कूड़ेदान के प्रयोग प्रयुक्त होते थे। प्रायः ये घरों में होते थे। वलयकूप लोगों, वलयकूप लोगों को महलों, बाजारों या आम घरों के अवशेष बहुत कम मिले हैं। करा कि वलयकूप लोगों के महलों, लोगों यहाँ कामा होना चाहिए, महलों, बाजारों या आम घरों में के अवशेष कम मिले हैं। संभवतः लकड़ी, मिट्टी व कच्ची मिट्टी या छप्पर से बने होने के कारण ये ज्यादा समय तक टिक न पाए होंगे। भविष्य में पुरातत्वविद इनकी खोज कर सकते हैं। यानी ये बता रहा है, कह रहा है कि उस समय जो है, ठीक है, कह रहा कि अनेक शहरों में वलयकूप मिले हैं, ठीक है, वलयकूप मतलब छल्लेदार कुएं, और ये वलयकूप वलयकूप जो है गुसल खाने, नाली, कूड़ेदान के लिए प्रयुक्त होते थे, यानी यहां से जो पानी निकाला जाता था उसका गुसल खाने में यूज होता था, ठीक है। नालियों का होना ये प्रमाणित करता था कि इनसे पानी निकाला जाता होगा, ठीक है। और प्रायः ये घरों में होते थे, भाई ये घर के अंदर होते थे कुएं, पुराने जमाने में हमारे यहां भी होता था, ठीक है। फिर कह रहा है कि ये बाजारों और आम घरों के अवशेष बहुत कम मिले हैं, यानी इनका प्रमाण जो है हमें महलों में, बाजारों में और सामान्य घरों में कम मिलता है, इनका प्रमाण शहरों में ज्यादा मिला है। संभवतः लकड़ी, मिट्टी और कच्ची मिट्टी के गांव होने की वजह से, यानी शहरों में इसका अवशेष क्यों मिला, क्योंकि शहर के मकान पत्थर और ईंट के बने थे तो उनका अवशेष वहां अभी भी है, वहां पे इनके प्रमाण मिले हैं। गांवों में इसलिए नहीं मिला क्योंकि गांव के मकान जो है वो छप्पर या कच्ची ईंट के बनते थे, वो ज्यादातर मिट्टी में मिल गए, गल गए, इसलिए शायद यहाँ पे अवशेष इसके नहीं मिले हैं। तो वही कह रहा है कि यहाँ पे अभी और ज्यादा रिसर्च की क्या है, आवश्यकता है। प्राचीन शहरों के बारे में वहां नए नाविकों, यात्रियों के विवरणों से भी पता चलता है कि ऐसा ही एक विस्तृत विवरण किसी अज्ञात यूनानी नाविक का है। जिन जिन पत्तनों, पत्तन मतलब होता बंदरगाहों पर वह गया, उन सभी के बारे में उसने लिखा है। तो वो नाविक या वो यात्री कौन है, वो क्या लिखता है, कहता है कि नीचे सांची की मूर्तिकला है। ये सांची की मूर्तिकला है बच्चों, देखिए सांची की मूर्तिकला उकेरी गई है। सांची की मूर्तिकला यह मध्य प्रदेश में स्थित सांची के स्तूप की मूर्तिकला का नमूना है। इसमें शहर के जीवन का एक दृश्य है। तुम अध्याय बारह में सांची के बारे में पढ़ोगे अभी आगे चलकर। इन दीवारों को देखो, क्या वे ईंट की बनी है या फिर लकड़ी या पत्थर से बनी है? क्या इसकी रेलिंग लकड़ी की बनी है? इस इमारतों की छतों का वर्णन करो, ठीक है। अब देखो इसकी रेलिंग जो है, आपको पता बच्चों, जैसे भरहुत स्तूप आप देखेंगे तो भरहुत स्तूप की रेलिंग जो है वो लकड़ी की बनी है, जिसको आपके बच्चों पुष्यमित्र शुंग ने बनाया था। हालांकि पुष्यमित्र शुंग बौद्ध विरोधी था, कहा जाता है कि चौरासी माने अशोक के द्वारा बनाए गए चौरासी हजार स्तूपों को उसने नष्ट कर दिया था, लेकिन ऐसा नहीं है, वो व्यक्तिगत रूप से बौद्ध विरोधी नहीं था। वह राजनीति में अपने महत्व को स्थापित करने के लिए, ब्राह्मणों का प्रभाव अपने ऊपर बनाने के लिए उसने बौद्ध विरोधी रुख अपनाया था। ये तुष्टिकरण की नीति थी उसकी। वो बेसिकली व्यक्तिगत रूप से बौद्ध विरोधी नहीं था। अगर व्यक्तिगत रूप से बौद्ध विरोधी होता तो वह जो है भरहुत के स्तूप की रेलिंग का निर्माण क्यों करता, ठीक है, या सांची के स्तूप में पुनर्निर्माण वो क्यों करता, ठीक है। तो व्यक्तिगत रूप से बौद्ध विरोधी नहीं था पुष्यमित्र शुंग। वो तो अशोक ने अपने समय में ब्राह्मणों के विशेषाधिकार को खत्म कर दिया, अपने दंड के समता का सिद्धांत लागू कर दिया। तो ब्राह्मणों को जो नाराज अशोक ने किया, उस नाराजगी का फायदा पुष्यमित्र शुंग ने लिया। पुष्यमित्र शुंग ने क्या किया भाई, ब्राह्मणों का प्रभाव अपने ऊपर जमाने के लिए, उनका विश्वास जीतने के लिए अपने को बौद्ध विरोधी दिखाया। क्योंकि ब्राह्मण अशोक से क्यों नाराज थे?
एक तो विशेषाधिकारों को समाप्त करने की वजह से नाराज थे, दूसरा जो अशोक ने बौद्धों को ज्यादा महत्व दिया उसकी वजह से नाराज थे। तो सीधा सा मतलब है कि यहां पर वही काम पुष्यमित्र शुंग ने किया। पुष्यमित्र शुंग जो है अपने को बौद्ध विरोधी दिखाया और बौद्ध विरोधी दिखाने के साथ साथ उसने ब्राह्मणों का विश्वास जीतकर शुंग वंश की क्या किया, स्थापना किया। ठीक है, बात समझ में आई। अब देखिए कह रहा कि बेरीगाजा, बेरीगाजा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, भरूच, यूनानी नाम भरूच है इसका, बेरीगाजा का। बेरीगाजा की सक्रिय खाड़ी में समुद्र में से आने वालों के लिए नाव चला पाना बड़ा मुश्किल होता था। राजा के द्वारा नियुक्त कुशल और अनुभवी स्थानीय मछुआरे ही यहां जहाज चला सकते थे। बेरीगाजा में शराब, तांबा, टीन, शीशा, मूंगा, पुखराज, बहुमूल्य पत्थर होता है पुखराज, कपड़े, सोने, चांदी के सिक्के का आयात होता था। तो बेरीगाजा बंदरगाह, ठीक है, ये बंदरगाह इन वस्तुओं के आयात के लिए बच्चों क्या था, महत्वपूर्ण था। ठीक है, तो बेरीगाजा बंदरगाह ये आपके गुजरात में पड़ता है। ठीक है, इस बंदरगाह का ये महत्व था, ये बहुत सकरा था। ठीक है, और यहां पर सामान्य व्यक्ति जो है काम नहीं कर सकता था, वहां के जो लोकल मछुआरे होते थे उन मछुआरों की मदद से यहां पर इन वस्तुओं का आयात किया जाता था। तो यानी आपका ये इस, इस चैप्टर में क्या दिखा रहा है, इस चैप्टर में ये दिखाने की कोशिश की जा रही है कि गांव और शहर दोनों आपस में किस तरह से क्या है, जुड़े हुए हैं। ठीक है, वही चीज यहां पर दिखाने की कोशिश की गई है। कह रहा है हिमालय की जड़ी बूटियां, हिमालय की जड़ी बूटियां, हाथी दांत, गोमेद, कार्नेलियन पत्थर, ये क्या है, ये एक प्रकार का पत्थर है, सूती कपड़ा, रेशम, इत्र यहां से भारत से निर्यात किए जाते थे रोम सभ्यता को। राजा के लिए व्यापारी विशेष उपहार लाते थे, इनमें चांदी के बर्तन, गायक, गायक भी उपहार स्वरूप आता था, किशोर, ठीक है, लड़के होते थे किशोर, सुंदर औरतें, अच्छी शराब, उत्कृष्ट महीन कपड़े, ये राजा के लिए उपहार स्वरूप व्यापारी लाते थे। ठीक है, अब मैं इसको ज्यादा डिफाइन नहीं करूंगा। ठीक है, राजा बड़े शौकीन होते थे। ठीक है, तो यहां पर उपहार स्वरूप ये चीजें राजा के लिए व्यापारी लाया करते थे। कॉइन्स की बात करें, देखिए मुद्रा की बात करें तो दी गई कहानी में तुमने देखा कि हर तरह के सिक्के के आधार पर संपत्ति का मूल्यांकन किया जाता है, किया गया है। तो ये सिक्के कैसे है, ये एग्जैक्ट मनी है। ये कैसी मनी है, एग्जैक्ट मनी। ठीक है, यानी इसको कहते हैं यथार्थ मुद्रा।
ये कैसी मुद्रा है? यथार्थ मुद्रा। यथार्थ मुद्रा का मतलब है कि ये धातु, जिस धातु पर ये बना है उस धातु की वैल्यू भी उतनी ही है जितना इस पे अंकन है। मतलब अगर हमने इस पे सौ रुपए का अंकन किया है तो इस धातु की मार्केट वैल्यू भी सौ रुपए है। ठीक है, वही यहाँ पे कह रहा है, कह रहा है कि इस तरह के सिक्कों के आधार पर संपत्ति का मूल्यांकन है, जितना इसकी संपत्ति है वो इस पे लिखा गया है। पुरातत्वविदों को इस युग में हजारों सिक्के मिले हैं। सबसे पुराने आहत सिक्के होते थे जो चांदी के बने थे, जिनको हिंदवंश शासकों ने चलाया था। किसने चलाया था? हिंदयवन शासक। सबसे पहले धातु मुद्रा के रूप में आहत सिक्के ही आए, जो करीब 500 साल चले। इनका चित्र नीचे दिया गया है। चांदी या सोने के सिक्कों पर विभिन्न आकृतियों को आहत कर बनाए जाने के कारण इन्हें क्या कहा गया? आहत। आहत मतलब इनको ऐसे इन पे चोट करके बनाया जाता था और इन पे पांच चिन्ह बने होते थे, पांच इन पे चिन्ह बने होते थे, इसलिए इनको पंचमार्क भी कहते हैं। इनको हम पंचमार्क सिक्के भी कहते हैं। इन्हें जो है पंचमार्क सिक्के भी कहा जाता था। ठीक है, इनको पंचमार्क सिक्के भी कहते हैं। बात समझ में आई? इनको पंचमार्क सिक्के भी कहा जाता था। नगर अनेक गतिविधियों के केंद्र थे। कह रहा कि अक्सर नगर कई कारणों से महत्वपूर्ण होते थे, जैसे मथुरा, कह रहा पच्चीस सौ साल से भी ज्यादा समय से एक महत्वपूर्ण नगर था ये। ठीक है, क्योंकि यह यातायात और व्यापार, आपका जो जिसे आप ग्रैंड टैंक रोड कहते हो, आप जीटी रोड जिसे आप कहते हो, ठीक है, यही ग्रैंड टैंक रोड कभी उत्तरापथ मार्ग के नाम से जाना जाता था। ये मौर्य वंश में बना था, जो आपके पश्चिम बंगाल के ताम्रलिप्ति बंदरगाह को तक्षशिला से जोड़ता था। बाद में शेरशाह सूरी ने उसी को सड़क आजम का नाम दिया। अंग्रेजों के समय वही जीटी रोड हो गया। तो उस रोड के किनारे जितने भी थे, जैसे आपका काशी, मगध, पाटलिपुत्र, मथुरा, ये सब इस रोड के किनारे थे, तो सब नगर के रूप में विकसित हुए। कह रहा मथुरा पच्चीस सौ साल सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण नगर था, क्योंकि यातायात व्यापार के मुख्य रास्ते पर स्थित था ये। यहां से एक रास्ता श्रावस्ती जाता था, यहां से एक रास्ता उज्जैनी जाता था। इनमें से एक रास्ता उत्तर पश्चिम में, उत्तर पश्चिम से पूरब की ओर जाता था, उत्तर पश्चिम से यानी तक्षशिला से ताम्रलिप्ति वाले की बात कर रहा। दूसरा दक्षिण की ओर जाना जाता था। शहर के चारों ओर किलेबंदी थी, यानी मथुरा नगर चारों तरफ से घिरा था। यहाँ पे अनेक मंदिर थे, तो ये मूर्तिकला का भी बड़ा केंद्र था। यहाँ मूर्तिकला का निर्माण बड़ी तेजी से होता था। यहाँ मूर्तियां बनाई जाती थी और व्यापारी उसे खरीद कर एक स्थान से दूसरे स्थान पर सेल करते थे। ठीक है, तो मूर्तियों का बड़े स्तर पर यहाँ पे क्या होता था? व्यापार होता था, यानी धर्म जो है धंधा बन चुका था। आसपास के किसान और पशुपालक शहर में रहने वालों के लिए भोजन जुटाते थे। भाई मथुरा शहर में जो लोग हैं उनके लिए भोजन कहां से आएगा? गांव से आएगा। ठीक है, गांव के जो किसान पशुपालक थे। मथुरा बेहतरीन मूर्तियां बनाने का केंद्र था। लगभग 2000 साल पहले कुषाणों की यह दूसरी राजधानी बना। ठीक है, इसके बारे में तुम अगले अध्याय में पढ़ोगे। मथुरा एक धार्मिक केंद्र भी रहा, यहाँ बौद्ध विहार और जैन मंदिर और कृष्ण भक्ति का एक महत्वपूर्ण केंद्र है। अब आपसे पूछेगा कि मथुरा में कौन कौन सा धर्म आपको दिखेगा, तो मथुरा में आपको बौद्ध भी दिखेगा, मथुरा में आपको जैन भी दिखेगा और मथुरा में आपको बांके बिहारी भी दिखेगा। तो बोलो बांके बिहारी लाल की जय। ठीक है, तो वहां पे आपको बांके बिहारी का मंदिर वृंदावन बहुत ही फेमस है, आप जाइएगा कभी। वहां पे एक इमली का जंगल है, ठीक है, वहां पे एक इमली का जंगल है, ठीक है, उसको भी आप लोग जरूर देखिएगा। तो मथुरा तीनों धर्मों का बच्चों क्या है, केंद्र है। ठीक है, तीनों धर्मों का केंद्र है। एक मंदिर है वहां पे आ, प्रेम बिहारी मंदिर, क्या नाम, प्रेम मंदिर नाम है शायद उसका, ठीक है, प्रेम मंदिर नाम है। साधना गौतम, यूपीएससी, बबली, सतीश, रंजीत, ठीक है, तो कभी मथुरा जाना आप लोग भी, ठीक है, मथुरा आप लोग भी कभी जाएं। सरोज <clears throat> सरोज आपके यहाँ राजस्थान में एक कौन सा है, एक जगह लोग बताते हैं ना कि यहाँ से साठ सत्तर किलोमीटर दूर है जयपुर से, और वो है, देखो ध्यान नहीं आ रहा, बड़ा फेमस स्थान वो भी है, ठीक है, भी फेमस प्लेस है। नहीं नहीं, वो तुलसी है, तुलसी है, तुलसी का मंदिर, तुलसी के बगीचा है, तुलसी का है, इमली का नहीं, तुलसी का, सॉरी इमली का नहीं, तुलसी का है। साधना वो तुलसी का है, इमली का नहीं, तुलसी का, ठीक है। नहीं सरोज, दो सरोज है बेटा, एक सरोज यादव है, एक सरोज, एक राजस्थान, एक हरियाणा, ठीक है, ठीक है, <clears throat> जाना आप लोग, आनंद आएगा, ठीक है। आगे देखिए, मथुरा के प्रस्तर खंडों मूर्तियों पर अनेक अभिलेख मिले हैं। आमतौर पर यह संक्षिप्त अभिलेख। अब जब मूर्तियों पे अभिलेख लिखा जाता है तो इसे क्या कहते हैं, आयागपट। अभिलेखों का चौथा प्रकार होता है ना ये, मैं आपको जब पढ़ाता हूं तो प्रकार के अभिलेख, प्रशस्ति प्रकार के अभिलेख, ठीक है। ओबीएस को क्या हो गया, रिकनेक्शन सक्सेसफुल। क्लास में बफरिंग वगैरह तो नहीं हो रही ना भाई?
ठीक है, तो यहाँ पे आपको मैं जब पढ़ाता हूं कि अभिलेखों के कितने प्रकार होते हैं तो उसमें मैं बताता हूं आयागपट माने सॉरी प्रशस्ति प्रकार के अभिलेख, राजाज्ञा प्रकार के अभिलेख और आपको दानपत्र प्रकार के अभिलेख। चौथा प्रकार मैं बताता हूं आयागपट्ट या मूर्तिपट। ठीक है, तो मैंने आपको बताया है कि मूर्तिपट्ट प्रकार के अभिलेख वो अभिलेख होते हैं जो मूर्तियों पर लिखे जाएं। कह रहा है ना कि मूर्तियों पर अनेक अभिलेख लिखे गए हैं, तो ये मूर्तिपट्ट प्रकार के जो अभिलेख हैं ये ज्यादातर आपके मथुरा से मिले हैं या तो आपको बेशनगर से मिले हैं, विदिशा से। ठीक है, आमतौर पर यह संक्षिप्त अभिलेख हैं जो स्त्रियों तथा पुरुषों द्वारा मठों या मंदिरों में दिए जाने वाले दान का उल्लेख करते हैं। प्रायः शहर के राजा, रानी, अधिकारी, व्यापारी, शिल्पकार इस प्रकार के दान करते थे। ठीक है, तो ये जो दानपट्ट प्रकार के अभिलेख हैं ये ज्यादातर मंदिरों में मिलते हैं। और ये क्यों मिलते हैं? क्योंकि बड़े-बड़े लोग जो मंदिर में आते थे तो उन बड़े-बड़े लोगों के द्वारा मंदिरों में जो दान किया जाता था उन उसका प्रमाणीकरण, आजकल तो शिलापट्ट लगा देते हैं ना, उस पर लिखा जाता है फला इतना दान फला इतना दान फला व्यक्ति। ठीक है, तो उस समय इन मूर्तियों पर ही वो दान लिख दिया जाता था कि भाई फला व्यक्ति ने इतना दान किया है। उदाहरण के लिए मथुरा के अभिलेख में सुनारों, मथुरा के अभिलेख में सुनारों, लोहारों, बुनकरों, टोकरी बुनने वाले, माला बनाने वाले, इत्र बनाने वालों के उल्लेख मिलते हैं। अब आप सोचो कि एक मंदिर जो है कहीं न कहीं रोजगार का भी एक जरिया है। ठीक है, एक मंदिर जो है वो शहर और गांव के लोगों को जोड़ने का भी एक जरिया है। एक मंदिर जो है आपके धार्मिक आस्थाओं को संतुष्ट करने का भी एक क्या है, जरिया है। एक मंदिर जो है शिल्पकार के लिए भी अपनी कला के प्रदर्शन का बच्चों क्या है, एक जरिया है। एक मंदिर जो है राजा के राजत्व को स्थापित करने का भी एक क्या है, जरिया है। एक मंदिर जो है राजा के वैभव, राजा की शक्ति के प्रदर्शन का भी एक क्या है, जरिया है। मंदिर, मंदिर के भव्यता को देखकर, उसके वैभव को देखकर आप उस राजा की शक्ति को, उसके राजकोष की मजबूती को, उसके राज्य की अर्थव्यवस्था की मजबूती को आप क्या कर सकते हो, बता सकते हो। एक मंदिर जो है राजा के द्वारा जनता में अपने प्रभुत्व को स्थापित करने का भी क्या है, एक जरिया है। तो जब आपके मेंस में क्वेश्चन पूछा जाएगा, जैसे अभी पिछली बार मेंस में आया था मूर्तिकला का सामाजिक महत्व बताइए, तो ऐसे इस पे भी आ सकता है मंदिर का सामाजिक या आर्थिक महत्व बताइए। तो दिमाग में ये सब चीजें होना चाहिए। ठीक है, बात मेरी समझ में कुछ आ रही है कि बस ऐसे हवा में जा रही है? ठीक है, अ, अरे भाई आपके राजस्थान में एक मंदिर है ना, खाटू श्याम, खाटू श्याम मंदिर राजस्थान में है ना, खाटू श्याम, खाटू श्याम का मंदिर आपके राजस्थान में है।
ठीक है, पुरास्थलों से शिल्पों के नमूने मिले हैं। इनमें मिट्टी की बहुत पतले और सुंदर बर्तन मिले हैं जिन्हें उत्तरी काले चमकीले पात्र कहते हैं। ध्यान देना, करा इसे उत्तरी काले चमकीले पात्र कहते हैं। ये ज्यादातर उपमहाद्वीप के उत्तरी भाग में मिले हैं, यानी एनबीपी कल्चर। ठीक है, तथा ये प्रायः काले रंग के होते थे और इनमें एक खास चमक होती थी। और ये आपके बच्चों मौर्य काल और कुषाण काल के हैं। एनबीपी कल्चर मौर्य काल और कुषाण काल में है और इसका निर्माण जो है वो व्यवसाय के पॉइंट ऑफ व्यू से किया जाता था। इसका निर्माण बेचने के उद्देश्य से होता था। ध्यान रहे कि यह दूसरे शिल्पों के अवशेष नहीं बेचे होंगे। जैसा कि विभिन्न ग्रंथों से हमें पता चलता है कि कपड़ों का उत्पादन बहुत क्या था, महत्वपूर्ण था। उत्तर में वाराणसी, दक्षिण में मदुरै इसके प्रसिद्ध केंद्र थे। ध्यान देना, उत्तर में वाराणसी और दक्षिण में मदुरै इसके प्रसिद्ध केंद्र थे। यहाँ स्त्री पुरुष दोनों काम करते थे। अनेक शिल्पकार और व्यापारी अपने अपने संघ बना लेते थे जिसे श्रेणी कहते थे। देखिए, जैसे मान लीजिए जुलाहा, जैसे मान लीजिए जुलाहे हो गए, जैसे मान लीजिए आपका बढ़ई हो गया, ठीक है, जैसे मान लीजिए लुहार हो गया, तो लुहारों का एक समूह बन जाएगा। इनका जो समूह होगा वो क्या कहलाएगा, श्रेणी। इनका जो समूह होगा श्रेणी कहलाएगा। इनका समूह क्या कहलाएगा, श्रेणी। ठीक है, और इस श्रेणी का जो प्रमुख होगा, मुखिया, वो होगा श्रेष्ठी, वो होगा श्रेष्ठी। ठीक है, अब सपोज करो कि इन जुलाहों ने जो कपड़ा बनाया है, इन जुलाहों को ये कपड़ा मान लीजिए दिल्ली से जाना जयपुर बेचने, तो दिल्ली से जयपुर जब ये निकलेंगे, समूह में निकलेंगे, तो इस समूह का जो नेतृत्व करेगा वो क्या कहलाएगा, सार्थवाह। उस समूह का लीडर क्या कहलाएगा, सार्थवाह कहलाएगा। ठीक है, उस समूह का जो लीडर होगा वो क्या कहलाएगा, सार्थवाह कहलाएगा। ठीक, अब देखो, कह रहा अनेक शिल्पकार और व्यापारी अपने अपने संघ बनाते थे। शिल्पकारों की श्रेणियों का प्रशिक्षण देना, ध्यान, इनका काम होता था प्रशिक्षण देना, कच्चा माल उपलब्ध कराना, ठीक है, और तैयार माल का क्या करना, वितरण करना, उनको एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजना। व्यापारियों की श्रेणियां व्यापार का संचालन करती थी। ठीक है, कहा जाता है ये बैंक की तरह काम करती थी, इनकी अपनी सेना होती थी, इनका इनके पास पैसा जमा होता था, जमा किए गए पैसे पर ये ब्याज देती थी। कभी-कभी राजा भी अपना धन यहां जमा कर देता था। ठीक है, कभी-कभी राजा भी अपना धन यहाँ पे क्या करता था, जमा करता था। तो ये व्यवस्था आपको कब मिलेगी, ये मौर्योत्तर काल में आपको दिखाई देगी। श्रेणी व्यवस्था आपको मौर्य और मौर्योत्तर काल में आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, मौर्य और मौर्योत्तर काल में, और यही वो टाइम पीरियड है जब भारत और रोम का व्यापारिक संबंध बड़े मजबूती से बच्चों जुड़ता है, ठीक है। और यही वो टाइम पीरियड है जब भारत सोने का चिड़िया भी बनता है, ठीक। यानी रोम की सभ्यता नष्ट हो रही थी और भारत मजबूत हो रहा था। श्रेणियां बैंकों के रूप में भी कार्य करती थी जहां लोग पैसे जमा रखते थे। इस धन पर निवेश लाभ के लिए किया जाता था। उससे मिले लाभ का कुछ हिस्सा जमा करने वाले को लौटा दिया जाता था और फिर मठ आदि धार्मिक संस्थानों को दिया जाता था। यानी जो पैसा जमा होता था उस पे जो ब्याज आता था उस ब्याज का कुछ हिस्सा जिसने जमा किया उसको कम बैक कर दिया जाता था और उस ब्याज के कुछ हिस्से से धार्मिक कल्याणकारी कार्य होते थे। सोचो आज की बैंकें क्या करती हैं, आपसे जितना ज्यादा चाहे चूस ले, ठीक है। आज की बैंकें क्या करती हैं, आज की बैंकें जो है जमा किए गए धन पे ज्यादा से ज्यादा ब्याज, अगर क्रेडिट कार्ड का बिल जमा करने में दो दिन आपने लेट कर दिया ना तो ऐसा ब्याज लगा देंगे कि आप जिंदगी में सोचोगे भी नहीं। और जब क्रेडिट कार्ड बांटना होगा ना तो इतने फोन, इतने फोन, इतने फोन आएंगे, जैसे लगेगा कि वो आप जीवन भर आपका, आपकी सेवा करना चाहते हैं। बैंक वाले जैसे लगेगा ना कि वो आपके लिए ही सब कुछ करना चाहते हैं, इतने कॉल करेंगे। और तब उस समय सारी पॉलिसी नहीं बताएंगे, तब कहेंगे नहीं सर जीरो पेमेंट है, कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है, कोई ये नहीं है, कोई वो नहीं। और जब आप क्रेडिट कार्ड यूज कर दोगे ना बढ़िया से अच्छे से, तब आपको पता चलेगा, जब बिल आएगा तब आपको पता चलेगा नहीं ये तो कहीं ना कहीं हमने बहुत बड़ी ब्लंडर कर दिया, ठीक है। तब आपको पता चलेगा कि नहीं हमने तो ब्लंडर कर दिया, ठीक। सतीश राजभर जी, तो इसलिए कभी-कभी आप लोग भी जब क्रेडिट कार्ड वगैरह या बैंक का लोन वगैरह लीजिएगा तो बहुत सोच समझ के लीजिएगा, ठीक है। ठीक है, कहाँ से सरोज, कहाँ चलना, मैं तो कुछ जानता भी नहीं यहाँ पे। अगला देखो, सूत कातने और बुनने के नियम, ठीक है। आइए जरा देखते हैं सूत कातने और बुनने के क्या नियम होते थे। ये नियम अर्थशास्त्र में दिए गए हैं और ये अर्थशास्त्र किसकी रचना है, कौटिल्य की, कौटिल्य की रचना है। इसे खोजा किसने, इसे सामशास्त्री ने खोजा। इसकी मूल प्रति जो है वो गायब हो गई थी, इसकी मूल प्रति गायब हो गई थी, सामशास्त्री ने इसे खोजा, ठीक है। इसमें जो है कहते हैं ना कि इसमें पंद्रह अधिकरण और एक सौ अस्सी प्रकरण है। कह रहा कि अध्याय आठ में अर्थशास्त्र का उल्लेख किया गया है। इसमें वर्णन किया गया है कि किस प्रकार की विशेष पदाधिकारी की देखरेख में कारखाने में सूत की कताई और बुनाई की जाती थी। जैसे कह रहा है कि उन पेड़ों की छाल, ध्यान देना, कपास, पटुआ, पटुआ मतलब हम लोगों ने पटुआ से बनाया है, बहुत बनाया है। सन आज भी खेतों में बोया जाता है। सन को तैयार करने के काम में विविधताओं, सक्षम अक्ष महिलाओं, ध्यान देना ये मौर्य काल की बात कर रहा है, भिक्षुणियां, वृद्ध वेश्याएं, राजा की अवकाश प्राप्त दासियां, सेविकाओं और अवकाश प्राप्त देवदासियों को लगाया जाता था। अब आपको इतना तो पता है कि कौटिल्य यानी चाणक्य इतना चालाक था कि वह हर उस बेकार चीज से भी पैसा वसूलवा लेता था, हर उस बेकार चीज को भी अर्थव्यवस्था में इन्वॉल्व करना चाहता था जिससे कम से कम कीमत पे ज्यादा से ज्यादा उत्पादन किया जा सके। अब देखो ये समाज के वो लोग हैं जो अर्थव्यवस्था से कटे होते हैं, जिनको समाज में आर्थिक भागीदारी नहीं होती है। लेकिन मौर्य काल में आप देखो ऐसे ऐसे लोगों को अर्थव्यवस्था में लगाया गया है जिनसे आपका उत्पादन बेहतर हो सकता है और जिससे अब आप सोचो कि अगर आप लोग इन इन लोगों से अगर आर्थिक काम लीजिए तो इनसे कम से कम कीमत पे ज्यादा से ज्यादा काम आप करा सकते हैं, करा सकते हो नहीं करा सकते हो। तो पहली, पहला जो बेनिफिट, सबसे बड़ा बेनिफिट आपका जो होगा वो होगा कि मिनिमम लागत पे मैक्सिमम प्रोडक्शन आपका बढ़ेगा। और दूसरा, ये वर्ग जो अर्थव्यवस्था से कटा होता था या अर्थव्यवस्था का भाग नहीं होता था, इनके पास परचेजिंग पावर नहीं होती थी, भाई इनके पास पैसा नहीं होगा तो ये वस्तुओं की खरीद कैसे करेंगे। कौटिल्य ने इनको अर्थव्यवस्था से जोड़कर इनके पास परचेजिंग पावर क्रिएट किया, इन्हें बाजार का भाग बना दिया। इसीलिए तो मौर्य साम्राज्य जो है दुनिया का, भारत का सबसे बड़ा साम्राज्य था। इसीलिए तो बच्चों मौर्य साम्राज्य भारत का क्या था, सबसे बड़ा साम्राज्य था। जितने बड़े साम्राज्य पर मौर्यों ने शासन किया उतने बड़े साम्राज्य पर ना तो अंग्रेजों ने किया ना तो मुगलों ने किया। और साम्राज्य किसी का भी तभी सबसे बड़ा हो सकता जब उसकी अर्थव्यवस्था क्या हो, मजबूत हो। और मौर्य काल में आपने देखा होगा कि जब अशोक ने कलिंग विजय किया दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, तो जितने उसने बंदी बना के लाए थे उन बंदियों को भी उसने क्या किया, जेल में रखा नहीं, उनको अर्थव्यवस्था में शामिल किया। ठीक है, उनको अर्थव्यवस्था में शामिल करके उनसे काम लिया। तो ये मौर्य काल की सबसे बड़ी खास बात थी बच्चों, जिसने मौर्य काल को आर्थिक रूप से क्या किया था, मजबूत कर दिया था। ठीक है, सूत कातने बुनने, इनमें से इनके काम और गुणवत्ता के अनुसार पारिश्रमिक देना चाहिए। जिन महिलाओं को बाहर निकालने की अनुमति नहीं है वे अपनी दासियों को भेजकर कच्चे माल को मंगवा सकती हैं और फिर तैयार माल उन्हें भिजवा सकती हैं या दिया जा सकता है। ठीक है, वे औरतें जो कारखाने तक जा सकती हैं उन्हें अपना माल कारखाने तक तड़के ले जाना पड़ता था, जहां उन्हें पारिश्रमिक मिलता था। इस समय माल को अच्छी तरह जांचने के लिए रोशनी रहती थी और अगर निरीक्षक उस औरत की तरफ देखता है या इधर उधर की बातें करता है तो उसे सजा मिलनी चाहिए, और अगर औरत ने अपना काम पूरा नहीं किया तो उसे जुर्माना देना होगा। इसके लिए उसका अंगूठा भी काटा जा सकता है। यानी कार्य को बहुत पंक्चुअलिटी के साथ कराया जाता था।
ठीक है, औरतों के साथ छेड़खानी भी नहीं हो सकती थी और औरत को जो ज़िम्मेदारी मिलती थी उसे उस ज़िम्मेदारी को बखूबी निभाना भी होता था। उस पर उत्तरदायित्व तो बच्चों कहीं ना कहीं निर्धारित किया जाता था। ठीक, करा लगभग 2200 से 1900 साल पहले अरिकामेडु, अरिकामेडु आपके दक्षिण भारत में है, ये देखोगे तो यहाँ पे है तमिलनाडु में। यहाँ एक बंदरगाह था, यहाँ दूर दूर से आए जहाजों के सामान उतारे जाते थे। यहाँ कह रहा यहाँ ईंटों से बना एक ढांचा मिला है, संभवतः ये क्या है, गोदाम है। बंदरगाह के नजदीक गोदाम बनने का मतलब है कि यहाँ पर वस्तुओं को इकट्ठा किया जाता होगा। यहाँ भूमध्य सागरीय क्षेत्र के एम्फोरा, एम्फोरा ध्यान रखना बच्चों, एम्फोरा जैसे पात्र मिले हैं। ये एम्फोरा कहाँ बनता था? यूरोप में बनता था, रोमन साम्राज्य में। इसमें शराब और तेल जैसे तरल पदार्थ रखे जाते थे। ये एक जार टाइप का था। इनमें दोनों तरफ से पकड़ने वाले हत्थे बनते थे, दोनों तरफ से हत्था, जैसे हमारे कप में बना होता ना, इसमें दोनों तरफ से होता था। जैसे आप ये समझ लो, ठीक है, ये मान लो ये दोनों तरफ से हत्था इसमें लगा होता था, ठीक है, ऐसे एम्फोरा, ठीक है, इनमें दोनों तरफ से हत्थे लगे होते। साथ ही यहाँ एरेटाइन जैसे मुहर, लाल चमकदार बर्तन भी मिले हैं। एरेटाइन मुहर ये वहां के राजा आगस्टस की मुहर है। आगस्टस, वहां के राजा कौन थे? आगस्टस, ठीक, उनकी मुहर है। इससे ये पता चलता है कि भारत और रोम के व्यापारिक संबंध उस समय थे। जब आप पढ़ते हो मॉडर्न इंडिया तो आप पढ़ते हो यूरोपीय कंपनियों का आगमन, तो यूरोपीय कंपनियों के आगमन से पहली बार ऐसा नहीं था कि यूरोप और भारत का रिलेशन बन रहा था, उससे पहले भी भारत और रोम के या यूरोप के बड़े अच्छे गहरे रिलेशन थे व्यापार के थ्रू, ठीक है। इन्हें इटली के एक शहर के नाम पर एरेटाइन पात्र के नाम से जाना जाता था। ये उनके बर्तन का जो नाम है एरेटाइन, ठीक है, वो इटली के एक शहर के नाम पे है। इसे मुहर, ये सॉरी ये मुहर थी, इसे मुहर लगे सांचे पर गीली चिकनी मिट्टी को दबाकर बनाया जाता था। कह रहा इसे मुहर लगे सांचा, एक सांचा होता था मुहर का, ठीक है, और गीली मिट्टी पर उसे क्या किया जाता था, दबाया जाता था, उससे बनता था। कुछ ऐसे बर्तन भी मिले हैं जिनका डिजाइन तो रोम का था, किंतु वो यही बनने लगे थे। यहां रोमन लैंप, शीशे के बर्तन, रत्न भी मिले हैं। यानी जैसे भारत में जो चीजें यूरोप से आती थी तो भारतीयों ने उनकी कॉपी करना सीख लिया था, उनको अपने यहां ही बनाने लगे थे, ठीक है, और उसे बढ़े हुए दाम पर बेचते थे, ये कह के कि ये यूरोप से आया है, ठीक है। कह रहा साथ ही छोटे छोटे कुंड भी मिले हैं जो संभवतः कपड़े की रंगाई के पात्र होते हैं। यहाँ पर शीशे और अर्ध बहुमूल्य पत्थरों से बने मन के पर्याप्त साक्ष्य मिले हैं। यानी उस समय लोगों को कपड़ों की रंगाई करना भी बच्चों पता चल गया था, ठीक है। कपड़े कपास से और रेशम के बनते थे, ठीक है। अब ये अभिलेख देखो, अभिलेखित मिट्टी के बर्तन है ये, ठीक है। कई बर्तनों पर ब्राह्मी लिपि में अभिलेख मिले हैं। प्रारंभ में तमिल भाषा के लिए इसी लिपि का प्रयोग किया जाता था, इसीलिए इसे तमिल ब्राह्मी भी कहते हैं। साउथ में जो द्रविड़ भाषा में कहते हैं कि द्रविड़ भाषा से साउथ में चार भाषाओं का विकास माना गया है ना, तमिल, तमिल, तेलुगु, मलयालम, तमिल, तेलुगु, मलयालम एक और है, ठीक है। उसमें सबसे प्राचीन क्या है? तमिल, ठीक है। उसमें सबसे प्राचीन बच्चों क्या है? तमिल है। तो आज आपका यहीं तक रहेगा, ठीक है। कल हम लोग आगे बढ़ेंगे इससे, ठीक। तो आज के लिए शुभ रात्रि आप सभी को हमारी तरफ से, ठीक। बाकी क्लास आपको जैसी भी लगी हो कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट आप जरूर करिएगा, ताकि हमको भी पता चल सके, ठीक है, कि क्या रिफॉर्म करना है, क्या सुधार करना है, ठीक है। और बाकी जगह पे भी आप लोग अगर सेशन को शेयर कर देंगे तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को, ठीक है। चलिए थैंक यू सभी को, आज के लिए शुभ रात्रि, धन्यवाद।